गर्मियों के मौसम में किसे ठंडी लस्सी पीना पसंद नहीं होता है। तो आज आप मेरी वीडियो में देखेंगे कि मैंने तीन डिफरेंट तरह की लस्सी बनाई है, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये टेस्ट में भी बहुत अच्छी हैं।
Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Pahadi Tadka with Kavi. I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाएंगे तीन डिफरेंट तरह की लस्सी। तो चलिए जल्दी से ये मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
rose lassi बनाने के लिए हम एक ब्लेंडिंग जार में एक cup दही का लेंगे। उसमें हम दो चम्मच चीनी ऐड करेंगे और फिर उसमें हम दो चम्मच rose syrup ऐड करेंगे। हम चीनी का यूज़ कम ही करेंगे क्योंकि rose syrup भी मीठा ही होता है। ये आपको मार्केट में ईज़िली मिल जाएगा। इसके बाद हम इसमें आइस क्यूब डाल देंगे और फिर हम इसे ब्लेंड करेंगे। हम लस्सी को ज़्यादा ब्लेंड नहीं करेंगे, नहीं तो लस्सी ज़्यादा पतली हो जाएगी। और अगर आपको ज़्यादा गाढ़ी लस्सी चाहिए तो आप ज़्यादा दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम लस्सी को सर्विंग गिलास में डाल देंगे। और अगर आपके पास गुलाब के फूल की पंखुड़ियाँ हैं तो आप उनको तोड़कर लस्सी के ऊपर डाल दीजिए। इससे लस्सी देखने में बहुत सुंदर लगेगी। अब ये लस्सी तैयार है, आप इसको ठंडा ठंडा ही सर्व कीजिए। chocolate lassi बनाने के लिए हम एक ब्लेंडिंग जार में एक कटोरी दही की डालेंगे। इसके बाद हम इसमें chocolate तोड़ के डाल देंगे। यदि आपके पास cocoa powder या choclate syrup है तो आप उसका यूज़ कीजिए, उससे टेस्ट और अच्छा आएगा। फिर इसमें दो चम्मच चीनी के डाल दीजिए। इसके बाद इसमें ice cubes डाल दीजिए और फिर इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल दीजिए और फिर इसे ब्लेंड कर दीजिए।
अब हम लस्सी को सर्विंग गिलास में डाल देंगे और ऊपर से हम थोड़ी सी chocolate क्रश करके इसमें डाल देंगे। इससे लस्सी देखने में बहुत अट्रैक्टिव लगेगी। ये लस्सी बच्चों को बहुत पसंद आती है, तो आप भी इसे बनाएँ और इसे ठंडा ठंडा सर्व करें।
plain lassi बनाने के लिए हम सबसे पहले ब्लेंडिंग जार में एक कटोरी दही की लेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डालेंगे और अब हम इसमें दो चम्मच चीनी के डाल देंगे। फिर हम इसमें आइस क्यूब डाल देंगे और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर इसको ब्लेंड करेंगे।
अब हम लस्सी को सर्विंग गिलास में डाल देंगे। और अगर आपके पास दही की ऊपर की मलाई है तो आप उसको भी इसके ऊपर डाल दीजिए और इसे ठंडा ठंडा ही सर्व कीजिए।
अगर आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। And don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel and thanks for watching.